देखिए, ये है हमारे जबड़े की हड्डी, इसे कहते हैं मैंडिबल, और ये है हमारी मैक्सिलरी बोन। हमारे जो दांत होते हैं, इन्हीं हड्डियों के अंदर एक सॉकेट लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसी के अंदर ये फिट रहते हैं। इन दोनों हड्डियों में पाए जाने वाले सॉकेट जिसमें टीथ फिट रहते हैं, इसे एल्वियोलर प्रोसेस कहते हैं। ये है मैंडिबुलर एल्वियोलर प्रोसेस और ये है मैक्सिलरी एल्वियोलर प्रोसेस। देखिए, हमारे ओरल कैविटी में जितने भी दांत पाए जाते हैं उन्हें चार भागों में बांट दिया गया है फंक्शंस के आधार पर। इसके बारे में बचपन में हमने पढ़ाई भी किया है। एक होता है इंसीजर्स, जो कि फूड को बाइट करने में मदद करता है। ये संख्या में आठ होते हैं, चार ऊपर की तरफ और चार नीचे की तरफ। इसके बाद हमारे मुंह के अंदर चार कैनाइन दांत होते हैं जो कि फूड को फाड़ने का काम करते हैं, बीच से दो भागों में तोड़ने के लिए। ये बिल्कुल हमारे इंसीजर्स के बगल में पाए जाते हैं। ये बिल्कुल नुकीले होते हैं और संख्या में चार होते हैं। कुछ कुछ में तो ये बिल्कुल बाहर की ओर निकले हुए भी होते हैं। तीसरे प्रकार का दांत जो हमारे सॉकेट में पाया जाता है वो होता है प्रीमोलर टीथ। देखिए, ये संख्या में आठ होते हैं और इनका काम क्या होता है कि ये हमारे फूड को क्रश और टीयर करने का काम करते हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में काटने का काम करते हैं। उसके बाद हमारे मुंह में बारह मोलर टीथ होते हैं। इनका काम ये होता है कि ये हमारे फूड को बिल्कुल ग्राइंड कर देते हैं, बिल्कुल महीन पीस कर रख देते हैं। जब यही महीन टुकड़े हमारे पेट में जाते हैं तो इनका पाचन आसानी से हो पाता है। बट सभी लोगों में मोलर की संख्या बारह नहीं होती है। इक्कीस से पच्चीस साल की उम्र में व्यक्तियों को पीछे की ओर चार मोलर टीथ निकलना शुरू होता है, ऊपर और नीचे दोनों ही जगहों पर, और इसी को कहते हैं विजडम टीथ। देखिए, छोटे बच्चों में जो दांत पाए जाते हैं उन्हें दूध का दांत कहा जाता है। ये लगभग एक साल की उम्र में उगना शुरू होते हैं और छह से सात साल की उम्र में ये झड़ना भी शुरू हो जाते हैं। उसके बाद जैसे ही बच्चा बड़ा होता जाता है उसके परमानेंट टीथ ग्रो होने लगते हैं। जो दूध के दांत होते हैं उनकी संख्या केवल बीस होती है। और आपको बता दें कि छोटे बच्चों में प्री मोलर टीथ होता ही नहीं है। देखिए, अध्ययन करने के लिए हमारे ओरल कैविटी को दो भागों में बांट दिया गया है। एक ये है हमारा ओरल कैविटी प्रॉपर, जो कि दांत के पीछे वाले हिस्से में होता है, ग्रीन कलर वाला पोर्शन जो आप देख रहे हैं, और ये है ओरल वेस्टिब्यूल, जो हम अपने दांत के नीचे मसूड़े देखते हैं। असल में वो दो भागों में बटे होते हैं। सबसे नीचे वाला भाग जो डार्क रेड में हमें दिख रहा है उसे कहा जाता है वेस्टिब्यूल, और उसके ऊपर ये जो हल्का वाला भाग हमें दिख रहा है ये है हमारा जिंजीवा, जिसे हिंदी में कहते हैं मसूड़ा या गम भी कहते हैं इसे। हमारे मसूड़े का काम क्या होता है, ये हमारे दांतों को बिल्कुल एक जगह टाइटली पैक्ड किए रहते हैं। देखिए, हमारे दांत के ऊपर जो सफेद रंग वाला हिस्सा हम देखते हैं इसे इनेमल कहते हैं, और ये हमारे शरीर का सबसे ज्यादा कठोर भाग होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि दांत का पूरा का पूरा हिस्सा ही इतना कठोर होता है। जैसे ही हम अपने दांत के अंदर की ओर जाएंगे, यानी इनेमल वाले पार्ट से अंदर की ओर, तो हम अपने दांत के डेंटिन पार्ट को पाते हैं। इसका काम क्या होता है कि ये इनेमल को सपोर्ट करता है और दांत को शेप में लाता है। ये इनेमल से थोड़ा कम कठोर होता है, इसमें मिनरल्स कम होते हैं, इसीलिए ये लेस ब्रिटल भी होता है और आसानी से तोड़ा भी जा सकता है। और जब हम डेंटिन के भी अंदर जाएंगे तब हम अपने दांत का सबसे सॉफ्ट हिस्सा पाएंगे, जिसे हमारे दांत का पल्प कहते हैं। इस पल्प में ही हमारे दांत का ब्लड सप्लाई होता है और इसमें नर्व्स भी पाए जाते हैं। देखिए, हमारे दांत के अंदर जो भी हमें दर्द महसूस होता है वो दांत के इसी पल्प में मौजूद नर्व के स्टिमुलेशन की वजह से ही हमें दर्द महसूस होता है। देखिए, हम जो अपने दांत का हिस्सा देख पाते हैं जो मसूड़े के ऊपर होता है उसे क्राउन कहते हैं, और जो हिस्सा मसूड़े के अंदर होता है मैंडिबल और मैक्सिला बोन के एल्वियोलर प्रोसेस के सॉकेट में रहता है उसे दांत का रूट कहते हैं। जो हमारे मोलर टीथ होते हैं उनके रूट कुछ इस तरीके से होते हैं, मतलब चार भागों में बटे रहते हैं और इनके चारों ओर एक बहुत ही पतली सी संरचना होती है जिसे सीमेंटम कहते हैं। यही सीमेंटम हमारे दांत को बहुत ही टाइटली पैक्ड किया जाता है एल्वियोलर प्रोसेस के सॉकेट में। देखिए, इस इमेज में आप ध्यान से देखेंगे कि जो चारों प्रकार के दांत होते हैं उनके रूट, ये जो हिस्सा सॉकेट में धंसा रहता है वो अलग अलग होता है। मोलर टीथ का रूट चार भागों में बटा रहता है क्योंकि सरफेस एरिया में ये बड़ा होता है, और बाकी के तीन दांत प्रीमोलर, इंसीजर और कैनाइन के रूट कुछ इस तरीके से नुकीले टाइप के होते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि एक बहुत ही छोटे सी वीडियो में बहुत सारी जानकारी दे पाने में मैं सक्षम हो पाया हूं। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट करके जरूर कुछ ना कुछ बताइएगा मुझे।